आगामी 22 जनवरी को अयोध्या में भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा से पहले रायबरेली में खाद्य सुरक्षा विभाग सघन छापेमारी कर रहा है। अयोध्या को जाने वाली सड़क के दोनों ओर जितने भी ढाबे व रेस्टोरेंट पड़ रहे हैं, सभी पर छापेमारी कर साफ सफाई रखने के निर्देश दिए जा रहे हैं। जिन खाद्य पदार्थ संस्थानों पर मिलावटी सामान बेचे जाने की आशंका है, उनके खिलाफ सख्त कार्यवाही भी की जा रही है। प्रदेश सरकार ने भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा के लिए जा रहे राम भक्तों को रास्ते में सुरक्षित भोज्य पदार्थ उपलब्ध कराने के उद्देश्य से विशेष निर्देश जारी किए हैं। इसी निर्देश के तहत खाद्य सुरक्षा अधिकारियों की टीम बनाकर अयोध्या मार्ग के सभी ढाबों और रेस्टोरेंट पर छापेमारी की जा रही है।
जी, आगामी 22 जनवरी 2024 को श्री अयोध्या जी धाम में श्री राम जन्मभूमि श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा के क्रम में इस आयोजन को सफल बनाए जाने हेतु यूपी के प्रत्येक जनपद से श्रद्धालु श्री अयोध्या जी धाम जा रहे हैं। उस क्रम में जनपद रायबरेली से भी बहुत श्रद्धालु अयोध्या जी धाम की ओर प्रस्थान करेंगे एवं इस मार्गों से गुजरेंगे। तो उक्त के क्रम में श्रीमान आयुक्त खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन लखनऊ के द्वारा आदेश किया गया है कि जनपद से श्री अयोध्या जी धाम की ओर जाने वाले मार्गों पर जितने भी खाद्य प्रतिष्ठान, फ़ूड वेंडिंग एस्टेब्लिशमेंट, ढाबा, रेस्टोरेंट इत्यादि हैं तो श्रद्धालुओं को सुरक्षित खाद्य एवं पेय पदार्थ उपलब्ध हो, इसके लिए उक्त प्रतिष्ठानों की सघन चेकिंग की जाए, वहाँ खान पान के व्यवस्थाओं में सुधार कराया जाए। उसी क्रम में आदेश आया है कि दिनांक 12 जनवरी 2024 से दिनांक 24 जनवरी 2024 तक एक विशेष अभियान चलाया जाए, जिसमें गहन निरीक्षण, जागरूकता, ज़रूरत के अनुसार कार्रवाई इत्यादि की जाए। उक्त के क्रम में दिनांक 12 जनवरी से ही जनपद में मुख्य खाद्य सुरक्षा अधिकारी श्री इंद्र बहादुर यादव के नेतृत्व में खाद्य सुरक्षा अधिकारियों की टीम गठित कर दी गई है और हर जगह सभी मार्गों पर सघन निरीक्षण किया जा रहा है।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।